अस्सलाम वालेकुम टू ऑल स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक Resolve in to factors का क्वेश्चन नंबर 2 हम सॉल्व करेंगे। Exercise 5.4 Sindh text book Jamshoro की बुक से, सही है। X cube y 6, y की पावर 6 प्लस का 8z का हो गया क्यूब, सही है। मैंने आपको बताया था कोई भी नंबर दिया जाएगा, नंबर को इस तरह से ब्रेक करना है कि 3 टाइम मल्टीप्लाई करने पे 8 आ जाए। जिस तरह से अगर मैं 2 को 3 टाइम मल्टीप्लाई करता हूँ तो हमारे पास क्या आ रहा है, 8 आ रहा है, तो इसमें से 1 2 लेंगे, सही है। अब मैंने यहाँ पे बनाया ब्रैकेट, ब्रैकेट बनाने के बाद बाहर लिख दिया 3, प्लस का साइन था प्लस लिख दिया, फिर बनाया ब्रैकेट, बाहर लिख दिया 3, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है y की पावर 3, x लिखूंगा क्योंकि यहाँ से 3 जो है बाहर आ जाएगा, ठीक है। y पे 3 था, ये बाहर आ गया। अब y मैंने लिखा है यहाँ पे y की पावर 6 दी हुई है, अब मुझे 6 चाहिए, 3 पहले से बाहर है, सही है। अगर मैं यहाँ पे 2 लिखता हूँ, 2 3 से क्या हो जाएगा, यहाँ पे 6 हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये 3 जो है ना, ये दोनों वैल्यूज़ पे अप्लाई होगा, सही है। x पे 3 आ जाएगा और y पे क्या आ जाएगा, 3 2 था 6 हो जाएगा। पावर से पावर आपस में क्या होती है, मल्टीप्लाई होता है। इसी तरह 8 दिया हुआ है, मैंने आपको बताया अगर नंबर दिया जाएगा तो नंबर को 3 टाइम मल्टीप्लाई करने पे 8 आ रहा है, तो हम सिर्फ और सिर्फ 1 2 लेंगे यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि 2 का क्यूब लूँगा तब भी क्या आएगा, यहाँ पे 8 आएगा। z दिया हुआ है, z ही लूँगा क्योंकि 1 3 जो है बाहर आ जाएगा। अब मैं आपसे अगर पूछता हूँ ए की वैल्यू क्या है, आप मुझे बताएंगे ए की वैल्यू सर ये है एक्स वाई का स्क्वायर जो ब्रैकेट के अंदर है, और बी की वैल्यू पूछूंगा तो आप बताएंगे 2z है, ठीक है। फॉर्मूला क्या है, आपका फॉर्मूला लगेगा ए प्लस बी का। फॉर्मूला है हमारे पास ए क्यूब प्लस का बी क्यूब बराबर होता है ए प्लस बी ब्रैकेट, उसके बाद ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर। ये था मेरा फॉर्मूला। Is equal to का साइन लगाया। अब यहाँ पे ए प्लस बी की वैल्यू पूछ रहा है, ए की वैल्यू क्या है हमारा, मैंने बताया था आपको कौन सा होगा, ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू होगी एक्स वाई का स्क्वायर, ठीक है। प्लस का साइन था प्लस लगा दिया। बी की वैल्यू क्या होगी, ब्रैकेट के अंदर क्या है 2z, bracket close. फिर मैंने इसमें स्क्वायर ब्रैकेट बनाया, उसके बाद मैंने ब्रैकेट बनाया, ए का स्क्वायर करना है, मतलब ए का स्क्वायर मतलब एक्स वाई स्क्वायर लिखने के बाद ए की वैल्यू ये थी ना, इस पर स्क्वायर आ जाएगा, फिर माइनस का साइन है माइनस लगा दिया। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पास एक्स वाई का स्क्वायर, ये ए की वैल्यू है। बी की वैल्यू क्या है यहाँ पास, बी लिखा हुआ है, बी की वैल्यू लिखेंगे हम 2z, bracket close करेंगे। तो इसके क्या कहना है, प्लस का साइन है प्लस लिख दिया। बी का स्क्वायर मतलब 2z का मैं क्या कर दूंगा यहाँ पे स्क्वायर, ब्रैकेट हो गया क्लोज। अब मैंने एज it is यहाँ पे एक्स वाई का स्क्वायर लिखा, प्लस का 2z यहाँ पे लिखा, ब्रैकेट में क्लोज किया। इसी तरह से यहाँ पे क्या होगा, एक्स स्क्वायर जो होगा इस पर भी आएगा, इस पर भी आएगा, एक्स पे भी स्क्वायर आएगा और वाई पे भी आएगा। एक्स पे स्क्वायर आएगा तो क्या हो जाएगा, सिंपल एक्स स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 1 है, 1 2 से क्या होता है 2 होता है, पावर इसकी क्या है, एक्स की 1 है, 1 2 से 2 हो जाएगा। इसी तरह वाई लिखूंगा, एक स्क्वायर पहले से इस पर है, 2 2 से क्या हो जाएगा यहाँ पे 4, ठीक है। माइनस का साइन मैंने यहाँ पे लगा दिया।
अब यहाँ पे 2 और 1, यहाँ 1 है, 2 1 से क्या हो जाएगा 2, नंबर्स को मल्टीप्लाई करवाया मैंने यहाँ पे। इसी तरह x लिखा मैंने यहाँ पे, y square लिखा और मैंने यहाँ पे z लिख दिया, क्योंकि तीनों आपस में अलग अलग वैल्यूज़ थी, मल्टीप्लिकेशन नहीं हो सकती थी, सही है। फिर मैंने प्लस का साइन लगाया यहाँ पे, 2 का स्क्वायर क्या होता है 4 होता है, और यहाँ पे लिख दिया z का मैंने स्क्वायर, ब्रैकेट हो गया क्लोज, और ये हमारे पास क्या हो गया आंसर। Thank you.